दोस्तों, इस चैनल पे हमने UPSC के कई वीडियोस बनाए, जैसे UPSC क्या होता है, कितने एग्जाम होते हैं, बेस्ट बुक्स, कैडर कैसे मिलती है, अटेम्प्ट काउंट कैसे होता है और IAS, IPS, IFS और IRS में क्या डिफरेंसेस होते हैं, और भी कई सारे वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगा, जिसे लाखों लोगों ने देखा, आप भी जरूर देखें। इन सभी वीडियोस में ज़्यादातर कमेंट में कॉमन थी कि IFS और IFoS में क्या डिफरेंसेस हैं, तो इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल आइकन पे और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं कि आपको IFS और IFS में डिफरेंसेस पता है? अब दोनों का मतलब तो एक ही होता है, अगर नहीं तो आइए जानते हैं। IFS यानी indian foreign service, इसे हिंदी में भारतीय विदेश सेवा के नाम से जानते हैं, और IFS यानी इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, इसे हिंदी में भारतीय वन सेवा कहते हैं। IFS जिसे हम indian foreign service के नाम से जानते हैं, वो UPSC से बनते हैं, जो सिविल सर्विसेज के अंडर आते हैं, जैसे IAS, IPS। वैसे तो सिविल सर्विस के अंदर 24 तरह के सर्विसेज होते हैं, कौन-कौन सी सर्विसेज होते हैं और कैसे हम इसे चूज कर सकते हैं, जानने के लिए वीडियो को देखें, लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वही IFS यानी इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के नाम से जानते हैं, उसे कहीं-कहीं IFS को IFoS के नाम से भी जानते हैं। अब सवाल ये है कि ये दोनों बनते कैसे हैं, तो UPSC Exam के द्वारा बनते हैं। दोनों की एग्जाम बड़ी सेम होती है, लेकिन सर्विसेज अलग-अलग होती है, इसे हम आगे बताते हैं। UPSC के अंडर कई सारे एग्जाम कंडक्ट करने की अथॉरिटी होती है, जैसे कि एनडीए, IAS, CGS और सिविल सर्विसेज। लेकिन forest service all India services में आती है, जैसे कि IAS और IPS भी। वही फॉरेन सर्विस की बात करूं तो ये सेंट्रल ग्रुप ए सर्विसेज में आते हैं, जैसे कि इंडियन रेलवे सर्विसेज। अगर आप जानना चाहते हैं indian foreign service officer कैसे बने या indian foreign service officer कैसे बने, तो इसका वीडियो आपको लिंक और डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप किसी अन्य टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में लिखें, या अगर आपके पास अभी भी कोई डाउट रह गया है तो इंस्टाग्राम पे हमें पूछ सकते हैं। तो ये थी छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो को जरूर शेयर करें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपके लिए ऐसे वीडियोस मैं लाता रहूँ। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.